UP में इन दिनों सियासी हड़कंप मचा हुआ है। लगातार हो रही बयानबाजी और आगामी उपचुनाव को लेकर आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला तो चल ही रहा है, लेकिन इसी बीच बीते दिनों हुई Bahraich हिंसा से एक बार फिर राजनीतिक उबाल देखने को मिला, जिसके बाद एक और जहां प्रदेश की सीएम Yogi की सरकार लगातार आरोपियों पर कार्रवाई करने का दावा करते हुए प्रशासनिक कार्रवाई कर रही है, तो वहीं विपक्ष सरकार को घेरने का काम कर रहा है। इसी कड़ी में इस मामले पर दो आरोपियों के हुए एनकाउंटर को लेकर एक बार फिर विपक्ष ने एनकाउंटर का मुद्दा बनाते हुए bjp और Yogi सरकार पर हमला बोला है। बता दें कि मंगेश यादव एनकाउंटर के बाद अब Bahraich आरोपियों के एनकाउंटर पर भी congress और सपा ने सवाल उठाए हैं। प्रदेश की Yogi सरकार को घेरने का काम किया है, तो वहीं इस रिपोर्ट में विपक्ष के इन्हीं सवालों पर करेंगे विस्तार से चर्चा। नमस्कार, मैं आकांक्षा और आप देख रहे हैं India Public Khabar. उत्तर प्रदेश के Bahraich के हालात अब शांत हो गए हैं और ये ऐसे शांत हुए कि अब पूरे इलाके में सन्नाटा फैल गया है। लोग अपने घर छोड़कर चले गए हैं, कई घरों में ताले लटके हुए हैं। जहां एक समय अच्छी खासी चहल-पहल होती थी, सड़कों पर गाड़ियां दौड़ती थीं, उस इलाके से रौनक खत्म हो गई है। वहां आज सन्नाटा पसरा हुआ है। जो घरों को छोड़कर नहीं गए हैं वो घरों में दुबके बैठे हैं। लोगों के अंदर डर का माहौल है। किसी को डर है कि माहौल कभी भी बिगड़ सकता है, तो किसी को भरोसा है कि प्रशासन कानूनी प्रक्रिया के तहत कार्रवाई करेगा। कुल मिलाकर एक तरफ जहां Bahraich के महसी इलाके में अजीब सा सन्नाटा है, तो वहीं बीते दिनों हुई हिंसा की वजह से लोगों के दिल पर गहरी चोट लगी है। तो वहीं दूसरी तरफ इस मामले को लेकर राजनीतिक पार्टियां सिर्फ चुनावी रोटियां सेकने का काम कर रही हैं। Bahraich मामले पर इन दिनों सियासत जोरों पर है और Bahraich हिंसा में शामिल आरोपियों के एनकाउंटर के बाद से एक बार फिर UP की सियासी गलियारों में एनकाउंटर को लेकर सियासी पारा हाई हो चुका है और ये पारा पक्ष और विपक्ष के बीच छिड़ी बयानबाजी के चलते चढ़ा। दरअसल Bahraich जिले के महाराजगंज इलाके में तेरह अक्टूबर को हुई सांप्रदायिक हिंसा के पांच आरोपी गुरुवार दोपहर पुलिस से मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार कर लिए गए हैं। मुठभेड़ में दो आरोपियों का एनकाउंटर कर दिया गया। बता दें कि सरफराज उर्फ रिंकू और उसके एक और साथी को पुलिस के साथ मुठभेड़ के दौरान पैर में गोली लगी है, जिसके बाद UP में एनकाउंटर को लेकर एक बार फिर सियासत तेज हो गई है। samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhileshyadav ने इस मुद्दे पर अपनी बात रखते हुए सरकार को घेरा और इस तरह के एनकाउंटर को सरकार की नाकामी बताया है।
उत्तर प्रदेश में लगातार घटनाएं हो रही हैं और ये घटनाएं जो हो रही हैं वो सरकार की नाकामी की वजह से हो रही हैं। सरकार अपनी नाकामी छिपाने के लिए एनकाउंटर कर रही है। एनकाउंटर नई परिभाषा में हाफ एनकाउंटर और भी कई परिभाषाएं जो सरकार ने बनाई हैं।
अगर एनकाउंटर से ही लॉ एंड ऑर्डर बेहतर हो रहा होता तो अभी उत्तर प्रदेश कई आंकड़ों में और प्रदेशों से अच्छा होता।
यही नहीं, akhileshyadav ने कहा कि अगर सरकार एक कस्बे में शांतिपूर्ण तरीके से एक यात्रा को नहीं निकलवा सकती तो राज्य में कानून व्यवस्था कैसे ठीक रहेगी। एनकाउंटर और हाफ एनकाउंटर डराने के लिए है।
जो लोग एक शांतिपूर्ण तरीके से एक कस्बे, गांव का या आसपास के लोगों का कार्यक्रम शांतिपूर्ण से संपन्न नहीं करा पा रहे हैं, उनसे लॉ ऑर्डर की क्या उम्मीद करेंगे आप? और फिर ये इनकाउंटर, हाफ इनकाउंटर, ये डराने के लिए हैं। आप मुझसे ना नाम बताते ना कुछ बताते, तब भी मैं कह सकता था कि इनकाउंटर किसका किया इन्होंने।
तो वहीं congress प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने भी एनकाउंटर को लेकर bjp सरकार को घेरने का काम किया है। सुप्रिया श्रीनेत ने कहा कि उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था का बुरा हाल है, कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त हो चुकी है। Yogi आदित्यनाथ की कुर्सी खतरे में है, वो केवल अपनी कुर्सी बचाने में लगे हुए हैं।
उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था का बुरा हाल है। उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त हो चुकी है। उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था ने दम तोड़ दिया। उत्तर प्रदेश में इतना भीतरघात है bjp में, इतना Yogi जी की कुर्सी खतरे में है और डावाडोल स्थिति है कि वो उसी को बचाने में लगे हुए हैं। उत्तर प्रदेश में फर्जी एनकाउंटरों की एक लिस्ट है, चाहे वो विकास दुबे हो, चाहे अभी वो यादव जी का वो हो, अब इस तरह की बातें। मेरा अपना मानना है कि जिस प्रदेश में एडीजी लॉ एंड ऑर्डर को दंगा होने के 48 घंटे बाद बंदूक लेके सड़क पे चलना पड़े, वहां पर वहां की कानून व्यवस्था आप समझ सकते हैं। उत्तर प्रदेश में हम बार-बार शांति बहाल करने की अपील कर रहे हैं। Bahraich के हालात सामान्य होने चाहिए, सामान्य होने के अलावा वो बद से बदतर होते जा रहे हैं।
जबकि congress के UP प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने कहा कि सरकार शुरू से ही फर्जी एनकाउंटर करा रही है, वे सिर्फ अपनी विफलता को छिपाने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं Yogi सरकार के मंत्री ओपी राजभर ने विपक्ष के सभी आरोपों पर पलटवार करते हुए कहा कि जब पुलिस किसी को पकड़ने जाएगी और उनके ऊपर कोई गोलियों की बौछार करेगा तो क्या पुलिस उसे माला पहनाएगी या फिर फूलों की वर्षा करेगी? जिंदा या मुर्दा, उन्हें आरोपियों को पकड़ना है। अपराध अगर किया है तो जमीन के अंदर रहना पड़ेगा या फिर जेल में। देश प्रदेश में कानून व्यवस्था बनी रहनी चाहिए। बता दें कि Bahraich के हरदी इलाके के महाराजगंज कस्बे में रविवार को 13 अक्टूबर को मूर्ति विसर्जन के लिए यात्रा निकाली गई थी। इस दौरान दो समुदाय के बीच विवाद पनप गया। तनावपूर्ण माहौल में हिंदू पक्ष के राम गोपाल मिश्रा की हत्या कर दी गई, जिसका आरोप दूसरे पक्ष पर लगा। इस सिलसिले में महाराजगंज निवासी अब्दुल हमीद, रिंकू उर्फ सरफराज, फहीम राजा उर्फ साहिर खान, रेहवा मंसूर का रहने वाला ननकऊ और मारूफ अली समेत 10 लोगों पर हत्या का मुकदमा दर्ज किया गया था। घटना के बाद Bahraich में 2 दिनों तक हिंसा जारी रही। भीड़ ने घरों, दुकानों, शोरूम, अस्पतालों और वाहनों में आग लगा दी, जिसके बाद Bahraich पुलिस ने कई अज्ञात और कुछ नामजद लोगों के खिलाफ कई प्राथमिकी दर्ज की। हिंसक प्रदर्शन के आरोप में पुलिस 50 से अधिक लोगों को अब तक गिरफ्तार कर चुकी है। इसी कड़ी में कार्रवाई करते हुए पुलिस की दो आरोपियों से मुठभेड़ हो गई, जिसमें आरोपियों को पकड़ने के दौरान पुलिस ने उनके पैर में गोली चलाई, जिस पर विपक्ष ने हाफ इनकाउंटर का उसे हवाला देते हुए विपक्ष ने bjp और प्रदेश की Yogi सरकार को घेरने का काम किया है। बता दें कि ये पहली बार नहीं है जब उत्तर प्रदेश की राजनीति में इनकाउंटर को लेकर सियासत देखने को मिली हो। इससे पहले भी हुए कई इनकाउंटर्स पर सियासत तेज होती हुई दिखाई दी, चाहे वो विकास दुबे का इनकाउंटर हो या फिर हाल ही में मंगेश यादव का इनकाउंटर हो। हर बार इनकाउंटर को लेकर विपक्ष सरकार पर हमलावर नजर आया। हाल ही में हुए मंगेश यादव के इनकाउंटर के दौरान भी सपा सुप्रीमो akhileshyadav और आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह के बयान सामने आए थे, जिसमें कहा गया था कि उत्तर प्रदेश में अपराध देखकर नहीं बल्कि अपराधी की जाति देखकर इनकाउंटर किए जाते हैं। जिसके बाद अब एक बार फिर Bahraich के आरोपी सरफराज उर्फ रिंकू और उसके साथी के इनकाउंटर को लेकर सियासत तेज हो गई है और विपक्ष लगातार प्रदेश की Yogi सरकार पर फेक इनकाउंटर और खराब कानून व्यवस्था को लेकर सवाल उठा रहा है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में बस इतना ही। इस रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है कमेंट करके हमें जरूर बताएं। साथ ही अगर अभी तक हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।